दोस्तों, क्या राहुल गांधी से डर गए हैं मोदी और अमित शाह? राहुल गांधी पर एक के बाद एक मानहानि का केस ठोका जा रहा है। क्या नेता विपक्ष के तौर पर राहुल गांधी की बढ़ती लोकप्रियता से हैरान हो गई है पूरी भाजपा और आरएसएस? जी हां दोस्तों, राहुल गांधी पर फिर कराया गया है एक और मानहानि का केस। savarkar के पोते द्वारा मानहानि केस में अदालत ने किया है राहुल गांधी को तलब। इस मानहानि का क्या है महाराष्ट्र कनेक्शन? आज राहुल पहुंचे हैं महाराष्ट्र और साहेब के फूल गए हैं हाथ पांव। महाराष्ट्र में साहब और फर्जी चाणक्य को सता रहा है हार का डर। स्वागत है आप सभी का देशनीति में, मैं असरार अहमद।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
राहुल गांधी पर एक और मानहानि का मुकदमा हुआ है। इस मामले में पुणे की अदालत ने उनको तलब भी किया है। इसी महीने 23 अक्टूबर को उनको पेश होने के लिए भी कहा गया है। इस बार ये मानहानि केस दामोदर savarkar के भाई के पोते ने किया है। savarkar के पोते ने कांग्रेस नेता पर पिछले साल यूनाइटेड किंगडम की यात्रा के दौरान हिंदुत्ववादी savarkar के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने का आरोप लगाया है। अप्रैल 2023 में विनायक savarkar के एक भाई के पोते सत्यकी savarkar ने यह मुकदमा राहुल गांधी पर दर्ज कराया है। उन्होंने राहुल गांधी की विनायक savarkar के बारे में कथित अपमानजनक टिप्पणियों के संबंध में पुणे मजिस्ट्रेट अदालत में शिकायत भी दर्ज कराई है। कथित तौर पर राहुल गांधी ने 5 मार्च 2023 को लंदन में एक कार्यक्रम के दौरान ये टिप्पणियां की थी। अब उसके बाद राहुल गांधी पर मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया गया है। आज राहुल गांधी महाराष्ट्र के कोल्हापुर पहुंचे हैं, जहां पर वो भारतीय जनता पार्टी को सीधे तौर पर चैलेंज कर रहे हैं। हरियाणा का चुनाव खत्म करके आज वोटिंग का दिन है और राहुल गांधी अब महाराष्ट्र का चुनाव बेहद ही नजदीक है, तो राहुल गांधी महाराष्ट्र पहुंच चुके हैं और वहां से अमित शाह और नरेंद्र मोदी को सीधा चैलेंज दे रहे हैं कि महाराष्ट्र में भी आपकी हालत खराब होने जा रही है। तो क्या उस डर से राहुल गांधी पर एक बार फिर से मानहानि का मुकदमा दर्ज कराया गया है? क्योंकि बयान तो राहुल गांधी ने 2023 में दिया था, लेकिन अब मानहानि का मुकदमा दर्ज कराया जा रहा है और कोर्ट ने राहुल गांधी को इसी बीच तलब किया है। इसी महीने के 23 तारीख को राहुल गांधी को वहां पहुंचना जरूरी है। कोर्ट ने कहा है कि खुद राहुल गांधी को आना होगा, बगैर उनके आए काम नहीं चलेगा। तो आप अंदाजा लगाइए कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की पूरी टीम राहुल गांधी की बढ़ती लोकप्रियता से परेशान और हैरान हो गई है। राहुल गांधी ने महाराष्ट्र के कोल्हापुर से सीधे तौर पर चैलेंज कर दिया है। देखिए, खबर है कि इंडिया टुडे की रिपोर्ट के अनुसार सत्यकी savarkar द्वारा शिकायत में कहा गया है, राहुल गांधी अपने जाने माने कारणों से कई वर्षों से विभिन्न अवसरों पर savarkar को बार-बार बदनाम और गाली दे रहे हैं।
ऐसे ही एक अवसर पर 5 मार्च 2023 को जब राहुल गांधी यूनाइटेड किंगडम में ओवरसीज कांग्रेस की एक सभा को संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने savarkar के खिलाफ जानबूझकर बेबुनियाद आरोप लगाए। उन्होंने आरोप लगाया है कि ऐसा कांग्रेस नेता ने इसलिए कहा है ताकि savarkar की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाया जा सके। आगे खबर में और क्या कुछ है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जिस तरीके से कहा जा रहा है कि राहुल गांधी ने जब यूनाइटेड किंगडम की यात्रा की थी तो उस दौरान savarkar के खिलाफ कुछ आपत्तिजनक टिप्पणियां की थी। उसके खिलाफ पुणे की मजिस्ट्रेट कोर्ट में मुकदमा भी दर्ज कराया गया है। अब कोर्ट ने राहुल गांधी को तलब कर लिया है और रिपोर्ट में आगे कुछ क्या है हम वो भी जानेंगे। फिर से आप देखिए कि किस तरीके से यहां पर राहुल गांधी के बारे में क्या कुछ कहा गया है। इसमें आगे कहा गया है कि राहुल गांधी ने savarkar के खिलाफ जानबूझकर झूठे, दुर्भावनापूर्ण और बेबुनियाद आरोप लगाए हैं, जबकि वे पूरी तरह जानते थे कि ये आरोप झूठे हैं, जिसका खास उद्देश्य उनकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाना और उपनाम savarkar को बदनाम करना है। सात्यकी savarkar ने यह भी आरोप लगाया कि राहुल गांधी ने जानबूझकर ऐसे शब्द कहे जिससे उन्हें और उनके परिवार को मानसिक पीड़ा पहुंचे। सात्यकी ने अदालत से आग्रह किया है कि राहुल गांधी पर कानून के अनुसार मुकदमा चलाया जाए और उन्हें अधिकतम सजा भी दी जाए, साथ ही याचिकाकर्ता को मुआवजा भी दिलाया जाए। तो आप अंदाजा लगाइए कि आप मानहानि का केस क्यों किया गया है, क्योंकि मानहानि करने वाला खुद कह रहा है कि मुझे कुछ पैसे भी दिए जाएं और इसी तरीके से राहुल गांधी पर मुकदमा दर्ज करके कुछ सालों की सजा भी दी जाए। तो क्या राहुल गांधी पर सजा होने वाली है? महाराष्ट्र चुनाव को देखते हुए पुणे की अदालत ने राहुल गांधी को क्या तलब कर लिया है? क्या अब राहुल गांधी पर केस होगा? और राहुल गांधी पर जिस तरीके की बात याचिकाकर्ता की तरफ से कही जा रही है कि केस दर्ज करके उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, उनको सजा दी जाए, तो क्या अब राहुल गांधी के बढ़ते लोकप्रियता से भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता और खुद आरएसएस परेशान हो गया है कि अब राहुल गांधी की लोकप्रियता उनसे देखी नहीं जा रही है? दोस्तों, ये मानहानि ऐसी है कि राहुल गांधी को इसमें पहुंचना जरूरी ही होगा, बगैर पहुंचे काम नहीं चलने वाला है। राहुल गांधी को वहां पर रहना जरूरी है जब ये सुनवाई होगी 23 अक्टूबर को। हम जानेंगे कि आखिर राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा था जिसके बिना पर राहुल गांधी पर savarkar के पोते ने मानहानि का केस ठोंक दिया है। संयुक्त सिविल न्यायाधीश एवं न्यायिक मजिस्ट्रेट अमोल शिंदे की अध्यक्षता वाली विशेष अदालत ने गांधी के खिलाफ समन जारी करते हुए कहा कि मामले में भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 500 मानहानि के तहत दंडनीय आरोप का जवाब देने के लिए उनकी उपस्थिति आवश्यक है और उनका 23 अक्टूबर को अदालत के समक्ष व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होना जरूरी है। अपनी शिकायत में सात्यकी savarkar ने आरोप लगाया कि गांधी ने मार्च 2023 में लंदन में दिए अपने भाषण में दावा किया था कि वीडी savarkar ने एक किताब में लिखा है कि उन्होंने उनके 5-6 दोस्तों ने एक बार एक मुस्लिम व्यक्ति की पिटाई की थी और उन्हें यानी savarkar को खुशी इससे हुई थी। अब सात्यकी savarkar ने कहा है कि ऐसी कोई घटना कभी हुई नहीं और वीडी savarkar ने कभी भी कहीं भी ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है। उन्होंने गांधी के आरोप को काल्पनिक, झूठा और दुर्भावनापूर्ण करार दिया है। तो आप अंदाजा लगाइए कि महाराष्ट्र चुनाव बेहद ही नजदीक है। अब राहुल गांधी पर एक और मानहानि का केस दायर हो चुका है। तो क्या जिस तरीके से राहुल गांधी पहले ही कह रहे थे कि महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की करारी हार होने जा रही है, और जिस तरीके से अब यह अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर महाराष्ट्र के नतीजे इंडिया गठबंधन के समर्थन में आते हैं तो केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार गिर जाएगी, तो क्या अब उस सब को बचाने के लिए राहुल गांधी के खिलाफ एक और तैयारी बड़ी कर ली गई है कि मानहानि का मुकदमा दायर करके अब उनके खिलाफ कोई केस चलाया जाए कि जिस तरीके से पहले एक और मानहानि का मुकदमा हुआ था, राहुल गांधी की संसद की सदस्यता भी रद्द कर दी गई थी और जो उनका सरकारी घर था वो भी वापस ले लिया गया था। तो क्या अब उसी तरीके से राहुल गांधी पर एक और कार्रवाई की पूरी तैयारी की जा चुकी है और उसकी बिसात बिछाई जा चुकी है? 23 अक्टूबर को राहुल गांधी को पुणे की अदालत में पेश होना है, क्योंकि savarkar के पोते ने राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया है। तो इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है कि जिस तरीके से राहुल गांधी लगातार देश के अलग-अलग हिस्सों में जा रहे हैं, जहां भी कोई ऐसी घटना घट रही है राहुल गांधी वहां पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब राहुल गांधी की लोकप्रियता भी बढ़ती जा रही है, जिसका दावा खुद राहुल गांधी कहते हैं कि मेरी छवि खराब करने के लिए भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस ने करोड़ों रुपए मीडिया को दिए हैं, मीडिया मुझे नहीं दिखाता है, वो सिर्फ नरेंद्र मोदी को दिखाता है। तो क्या इसके बिना पर अब एक बार फिर से राहुल गांधी के खिलाफ एक बड़ा षड्यंत्र करने की कोशिश की जा रही है? इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।